Cricket में टीम इंडिया का फैन होना सबसे बड़ा सरदर्द बन सकता है। स्कोर चाहे 200 हो, 300, 350 या 400, खेलेंगे ऐसे जैसे कि भाई इनको खेलना ही नहीं आता। मतलब कल इंडिया ने इतनी अच्छी गेंदबाजी की, पहली बात तो उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के पूरे टॉप ऑर्डर को रोक के रखा, रन बनाने नहीं दिए, बाउंड्रीज नहीं निकलने दी। लेकिन बात वही आ जाती है कि टेलेंडर्स जहां आते हैं ना, वहां पर टीम इंडिया ऐसे हो जाती है, अरे भाई अब क्या करें, हाथ पैर फूल जाते हैं। और ये अभी से नहीं चल रहा, ये हमारी 20-25 साल से कहानी रही है कि हम जब भी टेलेंडर्स के सामने बॉलिंग करते हैं, हम टॉप ऑर्डर से ज़्यादा रन जो है ना और आसानी से रन जो है वो टेलेंडर्स के सामने बनवा देते हैं। और अगर यही हुआ, 160 165 रन तक बड़े आसानी से कहानी हमने मेंटेन करके रखी, लेकिन जब उनकी टेल आई तो हमने आखिरी के जो 35 रन बने उनके 34-35 रन, वो बहुत ही आसानी से हमने बनने दिए। और वही पॉइंट ऑफ डिफरेंस हो जाता अगर इंडिया कल मैच जीत नहीं पाती तो, क्योंकि आपने देखा जिस तरह की शुरुआत हमने की थी ना बैटिंग करते टाइम, भाई साहब मैं नीचे बोतल लेने गया पानी की और मैं देख रहा हूं कि आते आते 3 विकेट गिर चुके हैं। मतलब ईशान किशन, आप अब सीधी समझने वाली बात यह है, आपको इस world cup में लगातार मौके नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमारा जो बैटिंग ऑर्डर है उसमें ईशान किशन की जगह बनती नहीं दिख रही। ईशान किशन को शुभमन गिल की एब्सेंस में मौका दिया गया, स्कोर कम था, दोनों बल्लेबाज जो है रोहित शर्मा और ईशान किशन आराम से अगर रन बनाने की कोशिश करते तो भी बड़े प्यार से 100 रन की साझेदारी तक बन सकती थी, क्योंकि लेटर इन the night हमने देखा था कि बैटिंग करना इतना डिफिकल्ट हो नहीं रहा था जितना डिफिकल्ट हमारे शुरुआत के टॉप ऑर्डर के बल्लेबाजों ने दिखा दिया कि भाई इस विकेट पे तो बल्लेबाजी हो ही नहीं सकती, क्योंकि सेम विकेट पर आपके Virat Kohli और आपके KL Rahul ने बल्लेबाजी की है। और आपको एक बार वापस से भाई तारीफ करनी पड़ेगी Virat Kohli की, और KL Rahul की अलग से तारीफ करूंगा मैं, because KL Rahul ज़्यादा प्रेज डिजर्व करते हैं। हर बार ऐसा कैसे हो जाता है कि जब भी टीम इंडिया को बाहर निकालने की ज़रूरत पड़ती है मुसीबत से, Virat Kohli ही खड़े होते हैं। चाहे आप पाकिस्तान के अगेंस्ट वाली इनिंग्स की बात करो, चाहे आप उससे पहले न्यूमरस 2016 की, 2014 की या 2019 वगैरह के मैचेस जो रहे थे उनमें अगर आप बात करो, ऐसा कैसे हो जाता है कि Virat Kohli हमेशा वो प्लेयर बन के निकल कर आते हैं जो कि हमें मुसीबत से निकालेंगे। और ये ओवर डिपेंडेंसी Virat Kohli के ऊपर जो हमारी है ना, यही हमें टूर्नामेंट में आगे चलकर बहुत बड़ा सरदर्द पैदा करके देती है, क्योंकि आपको पता है कि जब मैच फंसता है, let's say कि सेमीफाइनल तक जब इंडिया पहुंची है तो रोहित शर्मा नहीं चले, आपके Virat Kohli नहीं चले, लो टीम खत्म। और ये अभी से नहीं चलता आ रहा, आप देखो 2003 के world cup में भी यही हुआ था, बल्कि मैं तो कहूँगा 1996 से यही चलता आ रहा है। तब सचिन के ऊपर ओवर डिपेंडेंसी थी, 2011 तक आप सचिन के ऊपर ओवर डिपेंडेंट थे, उसके बाद आपकी ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये आपके Virat Kohli ने ली। लेकिन भाई प्रेशर में Virat Kohli से, और मैं कह रहा हूँ दुनिया का कोई भी बल्लेबाज आप उठाकर देख लो, प्रेशर में Virat Kohli से बेहतरीन बल्लेबाज कोई नहीं मिलेगा आपको, चाहे आप अभी की बात करो चाहे आप पहले की बात करो। इवन देखो आपने पुराने लेजेंड्स भी देख रखे हैं, लेकिन Virat Kohli जैसा टेम्परामेंट इतनी अर्ली स्टेज में जब तीन विकेट कोई इंसान गिरते देख ले तो हर किसी का जो मतलब एक कॉन्फिडेंस है ना वो डाउन हो जाएगा कि भाई यहाँ से मैं टीम को कैसे निकालूं। But Virat Kohli on the other hand had done this मतलब न्यूमरस टाइम्स, काउंटलेस टाइम्स, और कल भी वही किया भाई उन्होंने। rohitsharma वाली बॉल आप इकलौती ऐसी बॉल बोलोगे जो शुरू के तीन विकेट गिरे, जिसने हरकत की और rohitsharma भाई एक अच्छी डिलीवरी पे आउट हुए। श्रेयस अय्यर, अब यहां पर आप देख रहे हो आपको मौका दिया जा रहा है, आपको मिडिल ऑर्डर में, आप अनफिट थे इतने लंबे टाइम तक, उसके बावजूद आपको world cup स्क्वाड में सिलेक्ट किया गया, मौका था, दस्तूर था, आपको शुरुआत में मौका खे-, मिला खेलने का। इनिंग्स आप अगर बनाते वहां से तो आप जो कल KL Rahul ने किया वो आप कर सकते थे, लेकिन आप पाकिस्तान के अगेंस्ट जो पहला मैच हमने एशिया कप का खेला था उसमें भी सिमिलर एक अप्रोच के साथ आए और आपने विकेट फेंक के और अपना विकेट चले गए आप। कल भी अननेसेसरी शॉट था वो, कोई ज़रूरत नहीं थी वहां पर। आपको ऐसा नहीं था कि भाई आपको तेईस रन बनाने हैं, स्कोर जो है साढ़े तीन सौ चार सौ का है कि भाई ओवर कम पड़ जाएंगे और हमें शुरुआत से हिट करके खेलना है। दो सौ रन का स्कोर था आपका, मतलब टारगेट था आपका, और आप उसको चेस करने के लिए शुरुआत में बेपेंदी के शॉट खेल रहे हो। एंड then again बात वही हुई, दो रन पे तीन विकेट गंवाने के बाद लग ऐसा रहा था कि पता नहीं अब इंडिया क्या क्या करेगी, लेकिन KL Rahul ने जिस तरीके से कल भाई एक मतलब एक मैच्योरिटी लेवल शो किया है ना इनिंग्स में, और ये अभी से नहीं, आप एशिया कप में जब से वो कमबैक करके आए तब से उनका कॉन्फिडेंस जो है वो बेहतर होता देख रहे हो। अब देखो मी बीइंग अ मतलब Cricket फैन और क्रिएटर, हमने काफ़ी निंदा की है, हमने काफ़ी क्रिटिसिज्म दिया है KL Rahul को, because उनसे रन्स नहीं बन रहे थे टेस्ट Cricket में और टी ट्वेंटी में। बट यहाँ पर लग रहा है कि नंबर you know चार पाँच पे बल्लेबाजी करने के लिए, पाँच पे बल्लेबाजी करने के लिए भाई KL Rahul बिल्कुल अब तैयार है मेंटल तौर पर, और इस world cup में पॉइंट ऑफ डिफरेंस हमारे लिए बहुत बड़ा KL Rahul बन सकते हैं, क्योंकि आप देखो हमने दो हज़ार उन्नीस में जब world cup एक हारता मतलब हुआ, अपने आप को बाहर जाता देखा था कंपटीशन में, तब सबसे बड़ी हमारी प्रॉब्लम ये थी कि हमारे पास रायदू नहीं गए थे उस world cup में, तो हमारे पास जो डीपर डाउन दी ऑर्डर है बैटिंग करने के लिए कोई प्लेयर नहीं था। लेकिन अगर यहाँ पर KL Rahul जैसे ही बैटिंग कर रहे हैं, उन्होंने एशिया कप में की, फिर ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जो मैचेस थे उसमें बैटिंग की, और अब जो उन्होंने कल के मैच में बैटिंग की है भाई वापस से ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, वो दिखाता है कि मैच्योरिटी लेवल भाई KL Rahul का अभी एक अलग उस पर है, और एक, एक कॉन्फिडेंस लेवल जो एक आप जो बोलोगे कि एक जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाले कैरेक्टर आपको चाहिए उस पोजीशन पे, वो KL Rahul बिल्कुल निखर के आए हैं। Feeling very sad for both of them, Virat Kohli and KL Rahul, के दोनों में से किसी एक की भी सेंचुरी नहीं हुई। बट I think कल की कोई भी माइलस्टोन से बड़ा, सबसे बड़ा जो एक अचीवमेंट था वो था कि उस डिफिकल्ट सिचुएशन से दोनों बैट्समैन ने बाहर निकाला, डेढ़ सौ रन की साझेदारी की और उसके बाद इंडिया को भाई लाइन के पार निकालकर मैच जितवाया।
बट वो फाइनल शॉट पे जो रिएक्शन था KL Rahul का, even he was disappointed because honestly KL या आपके Kohli में से कोई एक तो सेंचुरी डिजर्व करता था। एंड वो शॉट इतना अच्छे से टाइम हो जाएगा कि छः पे चला जाएगा, शायद KL Rahul ने भी नहीं सोचा था। He wanted to hit that you know shot for a boundary और उसके बाद वो अगला, अगली बॉल पे सिक्स ट्राई करने वाले थे, बट अब जो हो गया सो हो गया। बट यार पॉजिटिव्स की अगर मैं बात करूं भाई, आपको हमारे गेंदबाजी खेमे की बहुत तारीफ करनी पड़ेगी। और एक ऐसे विकेट पर जहां पर एडम जैम्पा साढ़े सात की, साढ़े छः की इकोनॉमी से सॉरी यहाँ पर रन लुटा रहे थे, उसी विकेट के ऊपर यहाँ पर हमारे किसी भी गेंदबाज ने साढ़े चार की इकोनॉमी भी टच नहीं होने दी। कुलदीप यादव ने जिस तरीके से डेविड वार्नर को, जब डेविड वार्नर सेट होते दिख रहे थे, चलता किया, I think वो बहुत ज़रूरी था। जिस तरीके से कल आपके rohitsharma ने भले बल्लेबाजी अच्छी ना की हो, लेकिन कप्तानी बहुत ही बेहतरीन की। उन्होंने वक्त रहते हर एक गेंदबाज को सही टाइम पर रोटेट किया। जैसे अगर आप बात करो, जब ओवर्स हमें जल्दी निकालने थे और प्रेशर बिल्ड करना था, तब उन्होंने यहाँ पर Jadeja को इंट्रोड्यूस किया और Jadeja ने भाई जो डिलीवरी डाली थी स्टीवन स्मिथ के विकेट के लिए, I think पूरे मैच की सबसे शानदार डिलीवरी वही थी। मतलब स्टीवन स्मिथ जैसा जो स्पिनर्स को सबसे अच्छे से खेलता है, उस बल्लेबाज को आप छका रहे हो। और देखो, दिक्कत वहां नहीं आती जब स्पिन इतनी ज़्यादा हो, दिक्कत वहां आती जब हल्का सा गेंद पड़ने के बाद कांटा बदले, और वही हुआ स्टीवन स्मिथ के विकेट पे। टॉप ऑफ ऑफ स्टंप वो हिट हुई बॉल, एंड भाई क्या बेहतरीन विकेट था। और फिर उसके बाद हमारी जो कॉल रही है डीआरएस वगैरह के लिए काफ़ी सही थी वो। फील्डिंग की भी तारीफ करनी पड़ेगी, हमने काफ़ी फाइन लेग पर दो तीन बाउंड्रीज रोकी। आपने जो पहला कैच देखा भाई मिचेल मार्श का, वो काफ़ी शानदार था। बट उन्होंने जिस तरीके से भाई रनों की गति रोक के रखी ना ऑस्ट्रेलिया के लिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर बना। और यहाँ पर आपने जसप्रीत बुमराह को विकेट लेते देखा। बट पॉइंट वही आता है भाई कि जब भी टेलेंट आउट करने की बात आती है वहाँ हम दिक्कत फेस करते हैं, और टूर्नामेंट में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे भाई हमें अपनी, अपनी इस दिक्कत को दूर करना पड़ेगा। और वापस से कंसर्न यहाँ पर हमें देखने को मिला कि इंडिया जो है वो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर के अगेंस्ट, या फिर आप बात करो जो थोड़ा सा अपिश बॉल खिलाते हैं उनके अगेंस्ट अपने बल्लेबाजों को टिकते नहीं देख पाती। और पाकिस्तान जो चौदह तारीख को मैच होने वाला है उसमें शाहीन और आपके हारिस राउफ ऐसे दो गेंदबाज हैं जो कि हमें उस लेंथ पर हिट करेंगे और डेफिनेटली हमें आगे फ्रंट फुट पे निकलकर टेस्ट करने की कोशिश करेंगे। और उससे पहले तो अभी हमें अफगानिस्तान के स्पिनर्स का सामना करना पड़ेगा। अश्विन अन्ना की बात नहीं की मैंने, अश्विन अन्ना ने भी भाई बहुत अच्छी गेंदबाजी की है। आज से दो महीने पहले कोई सोच नहीं रहा था कि अश्विन भाई आएंगे world cup स्क्वाड में और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट एक इतनी अच्छी गेंदबाजी का प्रदर्शन कर हमें करके दिखाएंगे। बट अन्ना की वो जो मैच्योरिटी थी, और Jadeja और अश्विन ने अपनी पूरी Cricket जो है, अगर आप Jadeja की बात करो आईपीएल में सीएसके के लिए इसी मैदान पर उन्होंने अपनी पूरी Cricket खेली है, और अश्विन तो बचपन से अभी तक भाई इसी मैदान पर Cricket अपनी खेलते आ रहे हैं। तो दोनों को ही कंडीशंस का बखूबी तौर पर अंदाज़ा था और उन्होंने उस मैच्योर, उस, उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझा और उस एक्सपीरियंस को उन्होंने हाईलाइट किया परफॉर्मेंस में। बट आपको जिस तरह का फिजिकल स्ट्रेस फेस करना पड़ा ना अंडर द लाइट्स, देखो चेपॉक पे आपको अंडर द लाइट्स खेलना सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट माना जाता है, because देखो टी ट्वेंटी गेम में बीस ओवर खेलना और वनडे Cricket में तकरीबन पैंतालीस या तैंतालीस ओवर को यहाँ पर खड़े होकर फेस करना भाई, वो भी एक अच्छी बॉलिंग अटैक के सामने काफ़ी मुश्किल हो रहा था। और मेंटली तो ड्रेन आउट हो ही रहे थे हमारे Virat Kohli और KL Rahul, बट यहाँ पर फिजिकल स्ट्रेस जितना फेस किया ना भाई आपके KL Rahul ने और Virat Kohli ने, भाई वो नेक्स्ट लेवल था। एंड वंस अगेन मैन, आप चाहे कितना भी कितना भी क्वेश्चन मार्क रेस करो Virat Kohli के ऊपर, लेकिन टाइम एंड टाइम अगेन आपका जो मसीहा बन के निकलता है हर बार हर बड़े मैच में, जब भी इंडिया को ज़रूरत होती है चेस करने की, चाहे वो स्कोर छोटा हो या बड़ा हो, it has always been Virat Kohli. तो I am extremely happy कि हमने अपना पहला मैच world cup का जीता है, एक जीत के साथ हमने शुरुआत की है, लेकिन इश्यूज काफ़ी गहरे हमें दिखाई दिए हैं कल। एंड शुभमन गिल अब जब अगले मैच में वापस आएंगे तो होपफुली हमें एक बेटर परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। और पाकिस्तान के मैच से पहले बहुत ज़रूरी है कि हम अपना अगला मैच जो अफगानिस्तान के अगेंस्ट है ग्यारह तारीख को, वो हम जीतें और कन्विंसिंग तौर पे जीतें, स्टेड पैड करना पड़ेगा हमें। और डेफिनेटली भाई यहाँ पर आप चाहे जो बोलो, इंडिया की बॉलिंग जो कि टूर्नामेंट में आने से पहले में थोड़ी सी कंसर्निंग लग रही थी, कल ऑस्ट्रेलिया के डीप बैटिंग लाइनअप के सामने जिस तरह से हमने एक प्रदर्शन अपना प्रेजेंट किया है, एक स्लो विकेट के ऊपर स्पिनर्स ने जिस तरीके से एग्जीक्यूट किया अपने प्लान्स, वो काबिल तारीफ था। और हमारे मीडियम पेसर्स ने भी, हमारे फास्ट बॉलर्स ने भी अच्छे से अपॉर्चुनिटी को ग्रैब किया। एंड उसी सेम विकेट के ऊपर हमने देखा है कि मैक्सवेल और एडम जैम्पा, खासकर एडम जैम्पा जो उनके स्पेशलिस्ट स्पिनर है, वो नहीं अपनी फिरकी का कमाल दिखा पाए। तो भाई I am very very happy. और आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया भाई, हमने कल 6000 सब्सक्राइबर्स पूरे किए हैं। You guys have been wonderful audience, thank you so much for supporting the channel till now. But इसी तरीके से हमें इस पूरे world cup में कंसिस्टेंसी बना के रखनी है और आपको हमें सपोर्ट करना है। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू क्रिकबेट, और ऐसे और कंटेंट के लिए बेल आइकन दबाना मत भूलना, लाइव स्ट्रीम्स मिस मत करना। वॉच अलोंग पर काफ़ी मज़ा आया था, अगले मैचेस का भी हम वॉच अलोंग करेंगे। चलिए तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, वंदे मातरम, जय हिंद।